नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे बच्चे जब दूध पीते पीते सो जाते हैं तो हम उन्हें डकार कैसे दिलाएं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मान लीजिए एक छोटा सा बेबी है जिसको आप फीडिंग करा रही हैं, दूध पिला रही हैं और वो जो है दूध पीते पीते सो जाता है, तो आप उसको डकार कैसे दिलाएंगी? क्योंकि बच्चा सो चुका है। अगर आप उसको उठा करके कंधे पे लगा करके डकार दिलाएंगी तो बच्चा जग सकता है। अगर आप उसको बिठा करके उसको डकार दिलाएंगी तो भी बच्चा जाग सकता है, जिसकी वजह से आपकी भी नींद खराब हो जाएगी और आपके बच्चे की भी। क्योंकि मेरे पास एक कमेंट आया था जिसमें मेरे से पूछा गया है कि मैम प्लीज़ हमें बताएं कि हम बच्चे को सोते टाइम डकार कैसे दिलाएं। दूध पिलाते पिलाते बच्चा सो जाता है और उसको डकार दिलाने के लिए जब हम उसको उठाते हैं तो बच्चा जो है वो जाग जाता है, जिससे उसकी भी नींद खराब हो जाती है और हमारी भी नींद। तो इसका एक सिंपल और बहुत ही ज़्यादा सटीक सोल्यूशन है दोस्तों। आपका बच्चा भी नहीं उठेगा, आपको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और बच्चा जो है दूध पी के सो भी जाता है तो भी आप उसको ईजिली डकार दिला सकते हैं। इसके लिए सिंपली आपको करना क्या है, जैसे कि मान लीजिए आपने बच्चे को भी ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं, ठीक है, आपका बच्चा जो है ब्रेस्ट फीडिंग कर रहा है, पी रहा है और वो पीते पीते जो है वो सो गया। जैसे इस साइड से वो बच्चा जो है इस तरीके से सो गया, इस करवट पे सो रहा है बेबी, इस तरीके से आपकी ब्रेस्ट फीडिंग करते करते इस साइड से सो गया। तो सिंपली आपको कुछ भी नहीं करना है, आप उसको फीडिंग करा रही हैं, बच्चे पीते पीते सो गया तो आप उसको कुछ मत कीजिए, उसको फीडिंग से हटा दीजिए और उसका जो करवट है वो इस तरीके से दूसरी साइड पे कर दीजिए। That's it, आपको और कुछ भी नहीं करना है। आपका बच्चा जैसे ही गहरी, जैसे ही दूध पीने के बाद एक दो मिनट के अंदर गहरी नींद लेता है, आप अपना जो है ब्रेस्ट फीडिंग जो पिला रही हैं तो उसको हटा करके तुरंत ही बच्चे को उसकी जो करवट है उसको चेंज करा दीजिए इस तरीके से। इससे क्या होगा, बच्चा, बच्चे को आपको उठाना भी नहीं पड़ेगा और बच्चा जो है सिंपली सोता भी रहेगा और उसको जो है डकार भी आ जाएगी। अगर आपको विश्वास नहीं होता है तो आप अगर सो रही हैं, आप भी खाना खा के लेटी हैं और आप खाना खाने के बाद एक करवट जैसे सो रही हैं और विद इन टू मिनट्स के अंदर आप खुद भी करवट लेके देखिएगा तो आपको खुद भी डकार आ जाएगी। तो एक ये बहुत अच्छा तरीका है, मैंने खुद अपने बच्चों पे आजमाया हुआ है। तो इजीली आप बच्चों को इस तरीके से डकार दिला सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपका बच्चा भी नहीं उठेगा, उसको डकार भी आ जाएगी और आपकी भी नींद अच्छी हो जाएगी और बच्चे की भी नींद बहुत अच्छी होगी। तो इस तरीके से आप अपने बच्चों को बिना जगाए उनको जो है डकार दिला सकती हैं। एक बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना है कि आपको इस चीज़ से चिंता नहीं करनी है कि आपको बच्चे को इसी साइड से मिल्क फीडिंग करानी है, नहीं। आप अगर इस साइड से मिल्क फीडिंग बच्चे को करा रही हैं तो कोई बात नहीं, आप इस साइड से करवट करा दीजिए। अगर आपका बच्चा इस साइड करवट लेके दूध पी रहा है तो आप बच्चे को अपोजिट साइड में, मतलब कुल मिला के इतना है कि बच्चे को आपको जिस भी साइड से आप फीडिंग करा रही हैं उसकी देन अपोजिट साइड में आपको बच्चे को करवट दिला देनी है। इतना सा काम करना है, आपका बच्चा बिना जागे डकार भी ले लेगा, उसके जो पेट में गैस बन रही है वो भी बाहर छूमंतर हो जाएगी। तो ये तरीका बहुत आसान है, बहुत सटीक है, बहुत ही ज़्यादा नेचुरल है। इसमें किसी भी प्रकार की कोई भी आपके बच्चे को हार्मफुलनेस नहीं है। आप यकीन मानिए, आपको उठा करके बच्चों को डकार दिलाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो आप ऐसा कीजिए, आपके बच्चे की जो डकार है, पेट में जो गैस वगैरह है, वो ईजिली छूमंतर हो जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो से बहुत ज़्यादा हेल्प मिली होगी। अगर आपको पसंद आई हो ये वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इस वीडियो को SHARE जरूर कीजिएगा अदर पेरेंट्स के साथ में, जिससे उनके भी बच्चों की हेल्प हो सके। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।